या आपकी बॉडी में कहीं भी प्रॉब्लम है कुछ भी, और उसको आप इसी तरह हील करना चाहते हो, तो हम क्या करेंगे, ग्लैंड्स पर फोकस कर सकते हैं, जिसको हम सिंपल भाषा में कहते हैं चक्रा, राइट। ग्लैंड्स पर फोकस कर सकते हैं हम। जैसे सपोज किसी के हार्ट में प्रॉब्लम है, हार्ट थोड़ा सा हैवी हैवी सा फील होता है, कभी कभी दर्द सा लगता है, राइट। तो इसको कहते हैं हृदय चक्र। यहाँ होता है हृदय चक्र, प्रेम का चक्र कहते हैं इसे, आत्मा का प्रेम गुण है, राइट। इसको ग्लैंड कहते हैं, थाइमस ग्लैंड यहाँ होती है, थाइमस ग्लैंड। यहां से हार्मोन निकलता है, प्रेम का हार्मोन। प्रेम के हार्मोन को कहते हैं ऑक्सीटोसिन, ये हार्मोन होता है। हार्ट से संबंधित, लंग से संबंधित प्रॉब्लम ऐसे गायब हो जाएगी, पूरा क्योर्ड फील करेंगे। किसी कहते हैं ना, दिल में नफरत मत रखो किसी के लिए, कहते हैं ना, उसका सबसे बड़ा लॉस हमें होता है और वो शरीर की बीमारियों के रूप में आता है। नफरत है, हार्ट हार्ट पर प्रॉब्लम आएगी सबसे ज्यादा। ठीक, क्या देख रहे थे हम लाइट की देह में? एक बल्ब तो यहां था ही, मैं आत्मा, दूसरा यहां बड़ा सा बल्ब जला लेना हार्ट में, यहां थाइमस ग्लैंड के पास बड़ा सा ग्रीन बल्ब। कैसा? बी वेरी क्रिएटिव। कैसा? Green bulb. थोड़ी देर के लिए दो तीन मिनट रोज अमृत वेला नुमा शाम दो तीन मिनट किसी भी समय सकाश देना है। बॉडी के जिस भी भाग में आपको प्रॉब्लम, मैं बता दूंगा आपको वहां क्या क्या देखना है और कौन सा थॉट देना है। मैं हार्ट के लिए भी फिलहाल बता रहा हूं। यहां देखो, लंग्स का प्रॉब्लम, हार्ट का प्रॉब्लम आपको है, डेफिनेटली हील हो जाएगा, श्योर, हंड्रेड परसेंट। अमृत वेला केवल दो तीन मिनट देखना है, ज्यादा भी नहीं देखना है, सिर्फ दो तीन मिनट। क्या ज्यादा है ये? क्या देखेंगे? खुद को देखेंगे। मैं कमल आसन पर बैठा फरिश्ता, प्रकाश की देह में, मस्तक के बीच चमक रही दिव्य मणि, और परमधाम से प्रेम का प्रकाश मेरे ऊपर आ रहा है, आ रहा है। प्रेम के सागर शिव बाबा से प्रेम की रोशनी मेरे ऊपर गिर रही है। सब कुछ दो चार मिनट के लिए ग्रीन ग्रीन देख लीजिए, क्योंकि प्रेम का कलर ग्रीन होता है और पिंक भी होता है। आप पिंक भी विजुअलाइज कर सकते हैं। पिंक देख लीजिए और यहाँ पे पिंक बल्ब जलाइए और देखिए प्रकाश कैसे हील करता है अंदर से। दो चार मिनट किया, पूरी बॉडी में फैल गया प्रकाश।
अब देखेंगे यही मस्तक से निकलकर ग्लोब के ऊपर पड़ रहा है। अनेक आत्माएं जो प्रेम की प्यासी हैं, जो प्यार मांग रही हैं सबसे, उनके ऊपर गिर रहा है। जैसे किसी सूखे पेड़ पर पानी के छींटे मारे जाते हैं ना, ऐसी आत्माएं जो आज प्रेम के कारण सूख गई हैं, प्रेम नहीं है जीवन में, द्वेष भरा पड़ा है, नफरत भरी पड़ी है, उन पे ये छींटे पड़ रहे हैं प्रेम के, और सभी की आंखें खुल रही हैं, सभी के जीवन में खुशी लौट रही है। कैसा लग रहा है? कैसा लग रहा है? बाबा ने इसके लिए क्या स्वमान दिया हमको? आत्मा आत्मा भाई भाई। भाई से कैसे नफरत करोगे, है ना? जिसको भी देखा मेरा भाई है, जिसको भी देखा मेरा भाई है। ये मेरे भाई का प्रकृति ने ऐसा मेकअप किया है कि ये मेरा भाई माता के रोल में बैठा है मेरे सामने, मुझे पहचान में भी नहीं आ रहा। प्रकृति ने मेकअप किया है कि भाई पहचान में ही नहीं आ रहा है, है ना? परम धाम में हम लोग ऐसे यूं एकदम चिपके चिपके से खेलते रहते थे, याद आ रहा है? परम धाम लाल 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 प्रकाश का घर हमारा, शिव बाबा हजारों सूर्यों से भी तेज चमक रहे हैं वहां, याद आ रहा है? याद करो। हम्म और हम आत्माएं बाबा की किरणों रूपी भुजाओं से लिपटी हुई सिमटी हुई खेल रही है ऐसे ही। सारे भाई हैं, ये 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 कोई इधर से आके बाबा को टक्कर मार देता है, कोई इधर से आके मार देता है, कई बाबा की किरणों को पकड़ के दूर तक चले जाते हैं, फिर आते हैं वापस और खेलते हैं। सारे भाई हैं। और इससे ग्रेट स्वमान, मैं इन सब का बड़ा भाई हूं। कौन हूं? बड़ा भाई। बड़ा भाई देने वाला होता है, ठीक? मैं सबका बड़ा भाई हूं। कैसा लग रहा है दिल में? नफरत है बची कहीं? प्रेम ही प्रेम है ना। ये बाबा सिखाते हैं कि प्रेम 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 बस। और हमारी क्या प्रोग्रामिंग हुई थी बचपन से यहां कर कि प्यार मांगा जाता है, प्यार तो दूसरों से मिलता है, प्यार हमारे पास थोड़ी ना है। फिर कहते भी थे मुझे तो कोई प्यार करता ही नहीं है। थोड़ा तो प्यार से बात करो, थोड़ा तो प्यार दो, राइट? बाबा ने क्या बोला? दाता के बच्चे हो, प्रेम के सागर के बच्चे हो। और गाते क्या थे? सिखाया गया हमको, मेरा कोई दोष नहीं है भैया, सिखाया गया मुझे ये गाओ, आप प्रेम के सागर हैं और मैं आपकी एक बूंद की प्यासी हूं।
बाप सागर है, बच्चा एक बूंद का प्यासा, एक बूंद भी नहीं मिली है उसको अभी तक। ये कैसा बाप है यार कि बच्चा बूंद का प्यासा है, बाप टाटा बिरला है, बच्चा सड़क पे भीख मांग रहा है। क्या ये सूट करता है? ये हमारी माइंड की प्रोग्रामिंग की गई है। This is wrong programming at all, बिल्कुल गलत है। इन प्रोग्रामिंग्स को ठीक करना है बस। अगर मेरा बाबा प्रेम का सागर है तो मैं आत्मा प्रेम स्वरूप हूं, प्रेम का भंडार हूं मैं। प्रेम मुझ में भरा पड़ा है, प्रेम की नदी हूं मैं। जितना चाहे पी लो प्रेम का जल, और जितना बांटोगे उतना बढ़ेगा। अनुभव तो सबने कर रखा है, ज्ञान बांटने पर ज्ञान, प्रेम बांटने पर प्रेम, क्रोध बांटने पर क्रोध। ठीक है, तो सबने अनुभव किया है ना। तो प्रेम बांटेंगे, लेकिन ये बात हम सब जानते हैं, हमने खूब सुनी है दुनिया में बातें कि प्रेम बांटने से बढ़ता है, प्रेम बांटने से बढ़ता है, प्रेम बांटने से बढ़ता है। लेकिन इन सबके लिए एक प्रॉपर स्मृति चाहिए, और स्मृति बाबा ने दी कि तुम आत्माएं भाई भाई हो। तो देखो, भाई भाई की दृष्टि से प्यार और पवित्रता नेचुरल, नेचुरल, राइट। तो प्रेम का हार्मोन कितना निकलेगा ग्लैंड से, ऑक्सीटोसिन कितना निकलेगा? भरपूर। और आपको पता है ऑक्सीटोसिन क्या है? एक रॉ हार्मोन है। किसके लिए? खुशी के लिए। वास्तव में खुशी का हार्मोन होता है सीरोटोनिन। जब किसी के जीवन में खुशी की कमी हो जाती है ना, तो वो क्या करते हैं, डॉक्टर से दवाई लेते हैं। आप में कोई डॉक्टर है? हार्मोन्स की गोलियां खाते हैं नहीं खाते हैं? खाते हैं ना, राइट। ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन होता है वो एंटी डिप्रेसेंट है, यानी डिप्रेशन को खा जाता है, डिप्रेशन खत्म। सुनते सुनते भी आप में किसी को लगा कि मेरा ब्रेन हैवी हो रहा है, तो डिप्रेशन कहां से आएगा? प्रेम। तो जो भी निकलता है ना, जैसे आप सब्जी बनाती हो, माताएं माताएं घर पे सब्जी बनाती है ना, तो मानो आज आपने आलू की सब्जी बनानी है, तो आलू की सब्जी बनाने के लिए क्या चाहिए? आलू, कच्चा आलू। कच्चा आलू नहीं होगा तो पक्का कहां से आएगा, बनेगा? तो कच्चा आलू होगा तो सब्जी बनेगी, राइट। वैसे ही अगर खुशी जीवन में अथा चाहिए तो इसके लिए चाहिए प्रेम, राइट? प्रेम खुशी लाता है ना, है ना? प्रेम यानी ऑक्सीटोसिन बनेगा तो सीरोटोनिन जरूर बनेगा। तो सीरोटोनिन होता है खुशी का हार्मोन, राइट? बराबर। तो इसके लिए कोई दवाई गोली खाने की जरूरत नहीं है। We need only स्मृति, हमें केवल स्मृति चाहिए। ये याद रखना है कि मैं कौन हूं, किसका हूं। अपने आप पॉजिटिव प्यार से भरे हार्मोन्स बॉडी में रिलीज होते रहेंगे, ग्लैंड्स रिलीज करती रहेंगी और खुशी का पारा चढ़ा रहेगा, नाचते रहेंगे, गाते रहेंगे और झूमते रहेंगे। ठीक है, क्लियर हुआ? कहते नहीं है जैसे मानो आ, किसी को कोई प्रॉब्लम हो, मानसिक रूप से कमजोर हो या शरीर शारीरिक रूप से कमजोर हो, तो क्या कहते हैं, इसको डोज चाहिए। क्या बोलो बोलो, क्या चाहिए? डोज। आपको पता है वास्तव में डोज का अर्थ क्या होता है? हम्म खुराक, है ना, है ना। मैं आपको बताता हूं, आपको सुन के अच्छा भी लगेगा और शायद आप हंसेंगे भी। डोज, डोज माना डी ओ एस ई, मेरे साथ बोलना सभी, डी ओ एस ई, याद रखना। डी माना डोपामाइन, बोलो,
Dopamine,
ओ माना ऑक्सीटोसिन,
oxytocin,
S माना सीरोटोनिन और ई माना एंडोर्फिन।
serotonin, endorphin.
ये वो चार हार्मोन हैं और ये बाबा के ज्ञान से, परमात्म ज्ञान से प्रॉपर आपका ब्रेन, आपकी ग्लैंड्स रिलीज करती हैं और आपके ब्लड में जाता है और आपके जीवन में खुशहाली रहेगी, पूरा शरीर स्वस्थ रहेगा। सो, कहने का तात्पर्य यह है कि जितना हो सके स्वमान का प्रैक्टिस करिए, आत्मा भाई भाई की दृष्टि रखिए और तीसरी चीज हमें जो करनी है वो है एक्सरसाइज। प्लीज, ये आप सबसे मेरा एक सुझाव है कि बहुत कम परसेंट है सभी का, चारों तरफ देखा गया हार्डली तीन से चार परसेंट लोग ही हैं जो सवेरे थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करते हैं। कौन कौन एक्सरसाइज करता है सवेरे? हाथ उठाने जरा, देख लो अपने सामने देख लो, कितने थे? पांच परसेंट या दस परसेंट कह लो, चलो ठीक है। तो थोड़ा सा शरीर को हमने मूवमेंट देना, कोई लंबी चौड़ी एक्सरसाइजेस नहीं है, सिंपल एक्सरसाइजेस करिए, स्ट्रेचिंग करिए, थोड़ा सा डांस कर लीजिए, कुछ कर लीजिए, इससे बॉडी की बेहतरीन मूवमेंट होती है और इसी से निकलता है एंडोर्फिन्स। जो एंडोर्फिन हार्मोन है वो एक्सरसाइज से रिलीज होता है। आप स्विमिंग कर रहे हैं, डांसिंग कर रहे हैं, आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, स्ट्रेचिंग कर रहे हैं, आपने देखा होगा जो जो भाई लोग अभी हाथ उठाया, एक्सरसाइज करते हुए के बाद कैसा मूड रहता है, कुछ देर के लिए तो कम से कम बहुत फ्रेश हो जाते हैं ना। तो ये एंडोर्फिन्स के कारण होता है, राइट। एंडोर्फिन भी एंटी डिप्रेसेंट है, डिप्रेशन को खा जाता है, कम करता है।
राइट। कहने का तात्पर्य यह है डी ओ एस ई में डोपामाइन, ऑक्सीटोसिन, सीरोटोनिन और एंडोर्फिन। तो डी ओ एस एस को हटा दीजिए, डी ओ ई, ये तीन वो हार्मोन हैं जो कच्ची सब्जी हैं, ये आपके पास होंगे तो पक्की सब्जी यानी एस सीरोटोनिन जरूर बनेगा, आप खुशी में नाचते रहेंगे। ठीक है, तो ये था थोड़ा सा ज्ञान डांस। अभी हमें थोड़ा निकलना था और ढेर सारी बातें आगे कभी करेंगे, है ना। तो ठीक है जी, हाँ, तो ये आपने इस तरह बाबा के ज्ञान को आप साइंटिफिकली यूज करिए और उससे आप साइंटिफिकली किसी को सुना भी सकते हैं। कोई लोग सोचते ना अंधविश्वास होता है, ये तो माना आध्यात्मिकता तो बूढ़े लोगों के लिए होती है। कुछ लोग की बड़ी बड़ी क्या क्या उनकी मानसिकताएं हैं, बचपन से ठोक दिया है ना, मतलब जब लाठ लग जाए ना साठ और लाठ, तब आध्यात्मिक बनिए। अब एक बात बताइए मुझे आप, जो बातें आपने सुनी, मैं नहीं जानता आपने कितनी समझी, लेकिन आपकी जगह पर अभी आप में बहुत सारे बैठे हैं जो यंग हैं, उन्हें ये बातें ज्यादा पकड़ में आती है, आती है ना। अब लाठ लगने के बाद क्या समझ में आएंगे, और समझ में आगे आ भी गई तो भी दुनिया को इससे कैसे फायदा पहुंचाएंगे हम, जब लाठ लग चुकी है, खुद से तो चला ही नहीं जा रहा है। लेकिन जो यंग होते हैं उनको ये बातें समझ में भी आती हैं, अप्लाई भी तेज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ब्रेन हमारा बहुत एक्टिव और बहुत पावरफुल होता है यूथ जब होता है। चालीस के बाद ब्रेन थोड़ा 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 कुछ परसेंट में श्रिंक होने लगता है, क्योंकि हमारे सेल्स, ब्रेन सेल्स, न्यूरॉन्स घटने लगते हैं, क्रिएटिविटी कम होने लगती है और हम क्रिएटिव कुछ करना भी नहीं चाहते। चालीस के बाद घटने लगता है। ऐसा सब नहीं है, कुछ परसेंट ऐसा होता है, लोग छोड़ते हैं, ठीक है सब चल रहा ठीक। अपने ब्रेन की एक्सरसाइज करने की आदत डाल लीजिए और उसके लिए कुछ भी आपको करना नहीं है, सिर्फ इतना सा करना है कि जो आपका बहुत महत्वपूर्ण काम नहीं है, अगर उसको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए उन्नीस बीस तो भी चलेगा, तो उसे अपने नॉन डोमिनेंट हैंड से किया करो। समझे? मानो आप राइट ही है, राइट हैंड से राइटिंग करते हैं, सारा काम राइट से करते हैं, तो जो महत्वपूर्ण कार्य नहीं है, थोड़े बहुत बिगड़ जाए तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेफ्ट से करिए। आपके ब्रेन को शॉक आउट, ब्रेन की एक्सरसाइज शुरू हो जाएगी, ब्रेन एकदम नई नई न्यूरॉन्स बनाने शुरू कर देगा, नई न्यूरॉन्स बनेंगे, ब्रेन सेल्स बनेंगे नए। आपकी एज फिर कितनी भी हो जाए, ब्रेन फुल पावरफुल रहेगा। टूथपेस्ट कर रहे हैं, राइट हैंड से करते हैं ना मेजोरिटी, लेफ्ट से करिए आज से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर लेफ्ट से भी कर लिया, थोड़ा इधर उधर को ब्रश चला गया तो कोई पुलिस केस नहीं करेगा हमारे ऊपर, करिए, है ना। स्नान करते हैं, जो मग्गा होता है डब्बा, उसको राइट से आप डालते हैं, लेफ्ट से डालिए, कोई दिक्कत नहीं है, राइट करिए। कभी कभी राइटिंग भी करके देखना लेफ्ट से, है ना, तो देखना ब्रेन को जब जब जो जो कार्य करने में आपको ब्रेन को थोड़ा सा जोर लगाना पड़ रहा है। ऐसा समझ लीजिए कि ब्रेन पावरफुल हो रहा है। सपोज आपने भाइयों ने कभी रोटी नहीं बनाई और आज माताएं बोले रोटी बनाओ, हमें रोटी बनानी पड़ेगी, हम तो नहीं बना रहे, बताओ कैसे बनाएंगे। बनाओ, ब्रेन को एक्सरसाइज हो जाएगी। कुछ वो चीज जो कभी नहीं की है वो करिए, ब्रेन की एक्सरसाइज होती है। नई नई विजुअलाइजेशन करिए मेडिटेशन में बैठ के, नई नई विजुअलाइजेशन, कभी पहाड़ी के ऊपर बैठा हूं, कभी आकाश में उड़ रहा हूं, तरह तरीके से मेडिटेशन करिए। यूट्यूब पर ढेरों कमेंट्रीज हैं बीकेस की, अलग अलग कमेंट्रीज पर योग करिए, उनको याद कर लीजिए और फिर बैठिए उन कमेंट्री को खुद दीजिए। फिर आप देखेंगे मैं देने तो वो कमेंट्री बैठी थी जो मैंने सुनी थी और ये तो अपनी नहीं निकल आई। ऐसे किया करो, ब्रेन को हमेशा कुछ क्रिएटिव कराते रहो तो बहुत मजा आएगा। ठीक है, एक मिनट बाबा को याद करते हैं, सभी सीधे बैठ जाइए।
डोज का वो एक्सप्लेन कर दीजिए। डी से डोपामाइन।
डोपामाइन, ऑक्सीटोसिन प्रेम का हार्मोन है, मैं लिखवा देता हूं सामने, आगे कभी एक्सप्लेन करूंगा, बाकी यूट्यूब पे तो आपको क्लासेस मिल जाएंगी सारी। डी फॉर डोपामाइन, डोपामाइन सफलता का हार्मोन होता है, ठीक है। और दूसरा था ऑक्सीटोसिन, प्रेम का हार्मोन होता है, ऑक्सीटोसिन, ठीक। तीसरा होता है सीरोटोनिन, ये खुशी का हार्मोन होता है, ठीक। और ई फॉर एंडोर्फिन, एंडोर्फिन शांति का, रिलैक्सेशन का हार्मोन होता है, ठीक है। ये सभी हार्मोन एंटी डिप्रेसेंट हैं। जब हमारा माइंड पावरफुल थॉट क्रिएट नहीं करता है तो इनके ऑपोजिट हार्मोन्स रिलीज होते हैं और हम बीमार होते जाते हैं। तब इनकी डॉक्टर्स हमें दवा देते हैं, ठीक। ये आप बाबा के ज्ञान से कितना भी बनाइए अंदर, इसलिए कहते नहीं है भाई ब्रह्मा कुमारियों के चेहरे हमेशा खिले रहते हैं, मुस्कुराते रहते हैं, क्यों? हार्मोन्स प्रॉपर बन रहे हैं ना, है ना। क्लियर हुई बातें? करेंगे इस बार, है ना, करेंगे ना? तो ये करते रहिए और अपने आप को एक सेकंड में थॉट दीजिए कि मैं लाइट की देह में हूं, मस्तक के बीच चमकती एक मणि हूं, मुझसे प्रकाश निकलकर मेरे पूरे शरीर में फैल रहा है।
मेरे सभी ब्रेन सेल्स प्योरिटी से भर रहे हैं। मेरे शरीर के हर एक सेल में प्योरिटी भर रही है। मेरे अंग अंग में पवित्र लाइट भर रही है। मैं बहुत आनंद में हूं। मेरा रोम रोम आनंदित है। मुझसे पवित्रता का श्वेत प्रकाश निकलकर चारों ओर फैल रहा है। जैसे बल्ब से प्रकाश दूर तक जाता है, वैसे ही मुझ रूहानी बल्ब की रोशनी चारों ओर फैल रही है। मैं अव्यक्त फरिश्ता हूं, साइलेंस की शक्ति से भरपूर। मेरे अंग अंग से लाइट निकल रही है। मैं ब्रह्मा बाप समान फरिश्ता हूं। उनके हाथों में हाथ डालकर आकाश में उड़ रहा हूं। मैं फरिश्ता हूं, फरिश्ता हूं, फरिश्ता हूं।
Om Shanti.